दोस्तों आप सबी ये बात जानते हो कि हमने रेशिया से 5 रेजिमेंट S-400 डिफेंस सिस्टम की खरीदी है और हमको S-400 की 5 रेजिमेंट की कीमत 40,000 करोड के आसपास पड़ी है यानि कि हमको 1 रेजिमेंट 1 बिलियन डॉलर के आसपास पड़ी है जब हमने रिश्या से S400 डिफेंस सिस्टम को खरीदा था उसी समय भारत ने ये बाद ठानली थी कि आगे चल कर हम अब किसी और देश से डिफेंस सिस्टम को नहीं खरीदेंगे और ये हमारी गोर्मेंट की तरफ से एक अच्छा कदम भी चला गया है क्योंकि हमको भलेई अट भारत ने एक एसे डिफेंस सिस्टम को बनाने की तयारी शुरू कर दी है जो फ्यूचर में भारत का बहुत ही जादा पैसा भी बचाएगा और दुश्मन देशों को पिन पॉइंट एक्क्योरेसी के साथ तभावी करेगा वो भी बिना किसी मिसाइल के दरसल अब भारत की तरफ से 100 किलो वाट के टेरेक्ट एनरजी वैपन यानि की लेजर वैपन पर काम करना शुरू कर दिया गया है और इस समय दुन्या में गिने चुने ही एसे देश हैं जिनके पास इस समय लेजर वैपन मुझूद हैं इस समय भारत के पास भी एक लेजर डिफेंस सिस्टम है जिसकी मदद से हम छोटे डृनों को काफी आसानी से मार कर गिरा सकते हैं लेकिन अब जोए लेजर डिफेंस सिस्टम बनाये जा रहा है इस डिफेंस सिस्टम की मदद से हम दुश्मन देशों के बड़े से बड़े ड्रोन, हेलिकोप्टर, मिसाईल और रोकिटो को काफी आ आसानी से लेकर जाय जा सकेगा इस डिफेंस सिस्टम की मदद से एक बाद दुश्मन देश के हेलिकोप्टर को मारने के लिए हमको जिस लेजर बीम की जरुवत होगी वो कुछ ही हजार रूपिये में दुश्मन देश के 5 से 10 करोड के हेलिकोप्टर को आसानी से मार कर गिरा देगी वही पर अगर हम अपने S-400 डिफेंस सिस्टम की मदद से किसी भी हेलिकोप्टर को मारने की कोशिश करते हैं तो उस कंडिशन में हमको 15 से 20 करोड रूपिये की एक इंटरसेप्टर मिसाइल को फायर करना पड़ता है यानि इस लेजर डिफेंस सिस्टम के आजाने के बाद हम काफी सस्ती कीमतों के अंदर दुश्मन देशों के ड्रोन, हेलिकोप्टर, मिसाइल, प्रोकिटो को मार सकेंगे और इस समय भारत की तरफ से 500 मेगावोर्ट और 300 मेगावोर्ट के लेजर वेपन के उपर भी काम किया जा रहा है और हमारा ये डिफेंस सिस्टम इसर काफी कंप्रेस कर दिया जाता है इस बात को आप आसानी से एसे समझ सकते हैं कि जब भी आप अपनी गाड़ी को धोते हैं उस समय आप लगातार अपने पाइप को आगे से दबाते रहते हैं और एसा हम इसलिए करते हैं ताकि प्रेशर को तेज किया जा सके सेम इसी तेरीक का फिनोमीना लेजर वैपन में इस्तमाल किया जाता है और अब आप ही कमेंट करकर बता सकते हैं कि हमारे पास कितनी संख्या में लेजर वैपन होने चाहिए इस बात का अंसर आप कमेंट बोक्स में दे सकते हैं ठेंक्स फॉर वोचिंग दिस वीडियो वेव गूद दे